Hello everyone, welcome to StudyIQ. So guys, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Science and Technology के Current Affairs. बहुत सारे बच्चे मुझे आ, कह रहे थे कि उनके बहुत सारे एग्ज़ाम अभी आ, जो है इस पाइपलाइन में है, अभी दो तीन महीनों में बहुत सारे एग्ज़ाम आने वाले हैं। तो science and tech current affairs जो है आपकी समय की नीड थी। तो मैं आपको बता दूं, आज हम डिस्कस करेंगे अगस्त महीने के Current Affairs और सितंबर के भी ऊपर काम कर रहा हूं, जुलाई पे भी। तो मैं जो है सारे पुराने जो Current Affairs हैं वो मैं डिस्कस कर दूंगा। पहली बात तो मैं आपको इन Current Affairs को पढ़ने से पहले बता दूं कि Current Affairs जो है हम इसमें ऐसे पढ़ेंगे, मतलब वैसे तो आपने पढ़े नहीं होंगे इस तरीके से जैसे मैं पढ़ाऊंगा, और हम सिर्फ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के ऊपर बात करेंगे, इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। हम ऐसा नहीं है कि उसके अंदर घुसेंगे कि क्या है क्या है क्या है क्या है। जहाँ से आपके वो क्वेश्चन बन सकते हैं कि हाँ ये न्यूज़ थी, इससे अब क्वेश्चन क्या बनेगा, तो उन चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे। तो अच्छे से समझना, अच्छे से पढ़ना। और मैंने एंड में कुछ स्टैटिक क्वेश्चंस भी डाले हैं जो कहीं ना कहीं न्यूज़ में कुछ वर्ड आ जाता है, क्योंकि science and tech is current affair, science and tech is only current affairs, only current affair. Science and tech पे जो भी चीज़ न्यूज़ में होगी वही आपको क्वेश्चन आता है एग्जाम में, अदरवाइज नहीं आता। तो आज हम डिस्कस करेंगे अगस्त महीने के Current Affairs और इस क्लास को लेके आ रहा हूं मैं। मेरा नाम है Dr Vipan Goyal, आप सबको पता है। और बढ़ते हैं जी आगे, और हाँ तो बढ़ते हैं आगे। My name is doctor Vipan Goyal. इस क्लासेस के जितने भी जो भी हमारे लेक्चर्स होते हैं, जहाँ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, पीडीएफ्स वगैरह, हाँ मैं थोड़ा सा लेट लतीफ़ ज़रूर हूँ पीडीएफ शेयर करने में, बट मैं शेयर कर देता होता हूँ। तो हमारे जो पीडीएफ वगैरह लेक्चर्स वगैरह वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको मिलेंगे। इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं। और स्टार्ट करते हैं, let's start. तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। तो देखो जी, पहला Current Affair ये कहता है कि देखो अगेन इसको पढ़ने की कोशिश मत करना। अच्छा, आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जो हिंदी मीडियम के होंगे। अगर आप हिंदी मीडियम से पढ़ते हैं और आप चाहते हैं कि ये पूरा कंटेंट शुद्ध हिंदी में अगर आप चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताना, ठीक है। बट मैं अगेन ऐसा है कि यहाँ पे जो मैं बोलूँगा वो हिंदी में ही बोलूँगा, ऐसा नहीं है कि एक एक वर्ड को पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के हम ऐसे काम करेंगे, नहीं। तो अच्छे से समझ आ जाएगा। अगर आप फिर भी शुद्ध हिंदी चाहते हैं तो मैं कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी वो भी ले आऊं। कमेंट सेक्शन में इस वीडियो के बीच बाद में, अभी लाइव सेक्शन में मत देना, चैट बॉक्स में मत देना तो नहीं समझ में आएगा। तो <laughs> आपको करना क्या है, इस वीडियो के एंड में वो लिख देना, ठीक है। तो चलिए जी, तो जो चाइना है वो वर्ल्ड का पहला फर्स्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाने वाला है, जिसमें वो यूज करेगा मोल्टन थोरियम। ये मोल्टन थोरियम क्या है वो बाद में बात करेंगे। मोल्टन थोरियम को यूज करके चाइना जो है पहला पावर प्लांट बनाने वाला है। 2025 में ये ऑपरेशनल हो जाएगा और ये होगा कहाँ पे, गोबी डेजर्ट में।
और ये गोबी डेजर्ट आपको पता है कि एशिया का, एशिया के अंतर्गत जो है आपका डेजर्ट है और ये देखने को मिलता है चाइना और मंगोलिया के बीच में, चाइना और मंगोलिया के बीच में देखने को हमें मिलता है। अब बात ये है कि ये मोल्टन, मोल्टन थोरियम जो ये फ्यूल यूज करेगा वो इससे क्या होगा। देखिए पहली बात तो इस मोल्टन थोरियम को हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा यूरेनियम 233 के साथ, और इसके अंतर्गत जो है हम प्रॉपर तरीके से जो है लिक्विड सॉल्ट और कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करेंगे। जैसे हम नॉर्मल न्यूक्लियर उसमें यूज़ करते हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर में हम यूज़ करते हैं कि या तो वाटर को यूज़ कर लिया कूलेंट की तरह, ठीक है, और हम इसमें जो है हीट ट्रांसफ़र को रोकने के लिए या कूलेंट को कूलेंट का काम करने के लिए कि इस पूरे प्लांट को ठंडा रखे, तो हम यूज़ करेंगे लिक्विड सॉल्ट और कार्बन डाइऑक्साइड, जिससे ये जो है आपका मेल्ट डाउन प्रॉपर तरीके से नहीं होगा, यानी कि इसमें मेल्टिंग जो टाइम है, जब मेल्टिंग है वो आपकी कम करेगा। और ये मोल्टन सॉल्ट जो है मोल्टन सॉल्ट रिएक्टर जो है पहली बार जो है यूएसए के द्वारा बनाया गया था 1969 में। 1969 के बाद जो है अब चाइना इसको बनाने वाला है और ये ऑपरेशन हो जाएगा 2025 तक। ये याद रखना, पूरा डेटा याद रखने की जरूरत नहीं है, मैंने सिर्फ और सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए वर्ड डाले हैं। जहां पे मैंने वो बोल्ड करके वर्ड डाले हैं ना, वही आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आपको पता है कि अगर मैं बात करता हूं न्यूक्लियर रिएक्टर की, अगर हम बात करते हैं तो न्यूक्लियर रिएक्टर में जो है आपको पता है कि दो तरीके से प्रोसेस चलता है आपका, ठीक है। एक तो होता है जी न्यूक्लियर रिएक्टर में आपका न्यूक्लियर फिजन चलता है, न्यूक्लियर फिजन, जिसमें हम जो है आपके जो आपका मटेरियल होता है, जैसे जैसे आपका यूरेनियम 235 है, इसको तोड़ा जाता है। इसको तोड़ने के बाद जो है आपका प्रॉपर तरीके से बेरियम निकलता है, क्रिप्टॉन निकलता है और न्यूट्रॉन निकलते हैं, न्यूट्रॉन निकलता है। ये न्यूट्रॉन आगे चेन रिएक्शन बनाता है। अगर इस चेन रिएक्शन को कंट्रोल करना है तभी हमें ये सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। Graphite as a moderator use करते हैं, कूलेंट की तरह हमें पानी को यूज़ करना पड़ता है, ये सब चीज़ें हम यूज़ करते हैं। तो इसका मतलब जो न्यूक्लियर न्यूक्लियर रिएक्टर जो है आपका न्यूक्लियर रिएक्टर है वो क्या करता है, न्यूक्लियर फिजन को क्या करता है, कंट्रोल्ड वे में करके आता है। अगर वो अनकंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन हो जाए, यानी कि विखंडन जो है अनकंट्रोल हो जाए, वो आपका देखने को मिलता है हमें एटम बॉम्ब के अंतर्गत, एटम बॉम्ब में देखने को हमें मिलता है। और एक प्रोसेस होता है nuclear fusion, nuclear fusion, okay. तो न्यूक्लियर फ्यूजन में क्या होता है कि जो छोटे पार्टिकल्स होते हैं उनको ऐड ऑन किया जाता है और उसके बाद जो है एनर्जी रिलीज करी जाती है। ये सारी एनर्जी जो है हम प्रॉपर तरीके से वही इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन वगैरह में मेन यूज़ करते हैं। न्यूक्लियर फ्यूजन में भी वही किया जाता है, लेकिन जो न्यूक्लियर फ्यूजन है इसमें जो है एनर्जी जो है बहुत ज़्यादा निकलती है, मैक्सिमम एनर्जी यहाँ से निकलती है और ये डेंजरस भी है। और एग्जाम्पल अगर हम न्यूक्लियर फ्यूजन की बात करें तो आपका जो हाइड्रोजन बॉम्ब है वो आपका किसके ऊपर बेस्ड है, न्यूक्लियर फ्यूजन के ऊपर। सन की जो एनर्जी है वो किसके ऊपर बेस्ड है आपकी, that is on the nuclear fusion. तो ये आपको पता होना चाहिए, गॉट it.
चलिए जी नेक्स्ट बात करते हैं। अभी जो है पहला first approach to critical criticality जो है इंडिया का पहला 500 मेगावाट इलेक्ट्रिकल प्रोटोटाइप बनाने जा रहे हैं, that is fast breeder reactor बनाने जा रहे हैं हम कलपक्कम तमिलनाडु के ऊपर। कहाँ पे? कलपक्कम तमिलनाडु के अंदर बनाने जा रहे हैं। तो ये न्यूज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। <clears throat> अब यहाँ पे जो ये न्यूक्लियर रिएक्टर जो हम बनाने जा रहे हैं कलपक्कम में, fast breeder reactor 500 megawatt electrical prototype बनाने जा रहे हैं, इसमें क्या है देखिए, ये पहली बात तो ये क्रिटिकलिटी वर्ड का मतलब क्या होता है, इस वर्ड का मतलब ये होता है जहां जब आपके, जैसे मैंने आपसे बात करी थी ना, रिएक्शन होता है, न्यूट्रॉन्स निकलते हैं, जैसे ही वो न्यूट्रॉन्स निकलेंगे फिशन फिजन करके टूट के, तो जो आपके वो न्यूट्रॉन्स जा तो जब बाहर निकल जाएंगे तो नुकसान होगा। तो ये क्रिटिकलिटी का मतलब ये होता है कि हम जो खत्म हो गए हैं, जो नुकसान हो गया है न्यूट्रॉन्स का, उसको हम क्या करेंगे, हम उसको जो है प्रॉपर तरीके से कांस्टेंट करने की कोशिश करेंगे इस क्रिटिकलिटी के अंतर्गत। कहने का मतलब ये है कि जब भी ये रिएक्शन चलती है, जैसे हमने अभी डिस्कस किया था, ये वाला रिएक्शन चलती है, ये न्यूट्रॉन्स निकलते हैं, ये न्यूट्रॉन जो है आगे आगे बढ़ते रहते हैं और जिसे हम क्या कह देते हैं चेन रिएक्शन के नाम से हमने जैसे बात करी थी कि चेन रिएक्शन वो बना लेते हैं कि आगे एक का तीन, तीन के नौ, इस तरीके से आगे आगे बढ़ते चले जाते हैं। अगर ये न्यूट्रॉन जो है हमने रोकना है, न्यूट्रॉन को कंट्रोल करना है, न्यूक्लियर को प्रॉपर तरीके से एब्जॉर्प्शन करना है, तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये न्यूट्रॉन्स कंट्रोल ना किए गए तो भाई नुकसान होता है। और इसीलिए ये पहला अप्रोच है हमारा क्रिटिकलिटी के लिए जो हम बनाने जा रहे हैं कलपक्कम तमिलनाडु के अंतर्गत। अब इसके अलावा आप कुछ जो है हमारे जो है न्यूक्लियर रिएक्टर याद कर लीजिए, जैसे कि नरोरा की बात करें उत्तर प्रदेश में है, राजस्थान रावत भाटा, काकरापार गुजरात में, तारापुर आपका महाराष्ट्र में, कैगा कर्नाटका में, और आपका मद्रास और जो है कुंदन कुदानकुलम जो है ये देखने को मिलता है हमें तमिलनाडु में। So these are the reactors जो हमारे इंडिया में देखने को मिलते हैं। चलिए जी थर्ड न्यूज़ पे चलते हैं हम अपनी। अभी जो है साउथ कोरिया की, साउथ कोरिया ने एक टेक्निक निकाली है जिसे कहते हैं नैनो माइंड। ये नैनो माइंड क्या है? जितने भी जो हमारे ब्रेन के सर्किट हैं, ब्रेन जो हमारा सिग्नल एक जगह से दूसरी जगह तक लेके जाता है, जिस तरीके से हम अपना काम करते हैं और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के साथ काम किया जाता है, या फिर कुछ भी ऐसी चीज़ें जो ब्रेन में दिक्कत करती हैं, तो दिक्कत मतलब कोई बीमारी है, तो उन चीज़ों के लिए ट्रीटमेंट के लिए ये नैनो माइंड टेक्नोलॉजी आपकी इस्तेमाल की जाएगी। और इस नैनो माइंड टेक्नोलॉजी में हम स्पेसिफिक जो जगह टारगेट करना चाहते हैं उस जगह को टारगेट करके हम नई चीज़ें निकाल सकते हैं यहाँ से। अब ये क्या है देखिए, नैनो माइंड टेक्नोलॉजी की फुल फॉर्म देख लीजिए। नैनो माइंड का मतलब क्या है? मैग्नेटिक इंटरफेस फॉर न्यूरोडायनामिक्स। इसमें हम यूज करते हैं मैग्नेटिक फील्ड का और मैग्नेटिक मैग्नेटाइज नैनो पार्टिकल का, सो that हम जो है डीप ब्रेन न्यूरल सर्किट्स को जान पाएं और इस टेक्नोलॉजी से हम जो है टारगेटेड ब्रेन सर्किट जो है क्रिएट कर पाएंगे और जिससे हम अंडरस्टैंड कर पाएंगे brain functions, brain computer interface, new treatment in the neurological disorders. तो this is a nano mind, very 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 important. ये पेपर में आ सकता है कि what is nano mind technology. Okay, इसमें हम किस चीज का इस्तेमाल करते हैं? मैग्नेटिक फील्ड और आपका मैग्नेटिक नैनो पार्टिकल्स का, और वायरलेसली इस्तेमाल किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट मतलब न्यूज है हमारी। अब यहां पे क्या है, एमआरए वैक्सीन। एमआरए वैक्सीन का इस्तेमाल करके जो हमारे लोअर और मिडिल इनकम कंट्रीज हैं उसमें एक वायरस बहुत ज़्यादा फैल रहा था जिसे हम कहते हैं एच फाइव एन वन। ये जो है ह्यूमन इन्फ्लुएंजा वायरस है आपका, जो कि पक्षियों के अंतर्गत बर्ड फ्लू जिसे आप कह सकते हो, bird flu, avian flu, bird flu, avian flu, birds को एवियन कहते हैं ना, तो एवियन फ्लू। तो एक्चुअली जो है इस चीज़ को बनाया है, ये इनिशिएटिव एमआरएनए वैक्सीन का ह्यूमन इन्फ्लुएंजा वायरस के लिए लिया है, World Health Organization and Medicine Patent Pool के द्वारा लिया गया है। इसमें हम प्रॉपर करते क्या हैं, इसमें जो है एमआरएनए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है और प्रॉपर तरीके से उस वायरस को डीएक्टिवेट किया जाता है। ओके, और इससे जो है आपकी जो वैक्सीन कैपेसिटी है वो बढ़ेगी। एमआरएनए टेक्नोलॉजी को अगर हम डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे लेके जाएंगे, टेक्नोलॉजी बढ़ेगी और बीमारियां ज़्यादा से ज़्यादा दूर होंगी। अब ये क्या है जी, ये आपका जो है इस्टेब्लिश किया गया था सबसे पहली बार 2021 के अंतर्गत। अब आपको पता है कि डीएनए से आरएनए बनता है, आरएनए से प्रोटीन बनता है। डीएनए से आरएनए बनने के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसक्रिप्शन के नाम से जानते हैं। आरएनए से प्रोटीन बनने के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ट्रांसलेशन के नाम से हम इसको जानते हैं। ओके, अब ये एमआरएनए का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। mRNA is the messenger RNA, messenger RNA. और आरएनए जो होता है वो राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है, राइबोन्यूक्लिक एसिड। ओके, और ये सिंगल स्टैंडर्ड होता है, single standard. Okay, single standard का मतलब क्या है, ये प्रॉपर तरीके से ऐसे सिंगल है और इसमें जो बेस लगे होते हैं ए टी के साथ बाइंड होता है और सी जो है, सॉरी ए यू के साथ बाइंड होता है और सी जी के साथ बाइंड होता है। अब ये ए टी क्या है, ए इज एडेनिन और यू इज यूरासिल एंड उसके बाद C is cytosine and G is guanine. तो ये चार बेसिस देखने को हमें मिलते हैं। डीएनए और आरएनए में डिफरेंस ये होता है कि डीएनए जो होता है वो डबल स्टैंडर्ड होता है और आरएनए जो है आपका सिंगल स्टैंडर्ड है। लेकिन डीएनए आरएनए में डिफरेंस क्या आता है, जैसे आरएनए में यूरासिल होता है और आपका डीएनए के अंतर्गत होता है thymine, T H I T H Y M I N E, thymine. Okay, तो दिस इज इंपॉर्टेंट. ये है जी आपका ह्यूमन इन्फ्लुएंजा वायरस के लिए। चलिए जी नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं।
This is very important. Genetic screening, genetic screening जो है, अब जैसे हम हम लोग हैं, आम लोग भी हैं, जहां हमारे एथलीट्स वगैरह हैं, हम देखते हैं कि जिस जैसे जैसे इनकी एज बढ़ती चली जाती है तो इनकी जो परफॉर्मेंस है वो कम होती चली जाती है। अब एज बढ़ने का कॉन्सेप्ट नहीं है, जैसे जैसे थोड़ा सा one two three four years cross किए ये इनकी परफॉर्मेंस कम होती जाती है। तो उस चीज़ को चेक करने के लिए आप जेनेटिक जेनेटिक स्क्रीनिंग कर सकते हैं। इसमें प्रॉपर तरीके से आपको ये टेस्ट किया जाता है कि आपको किसी खाने से एलर्जी तो नहीं है, विटामिन या मिनरल की नीड्स तो नहीं है, आपकी जो फैमिली का बैकग्राउंड है उनमें कोई दिक्कत तो नहीं है। जेनेटिक मटेरियल को टेस्ट करके उसमें देखा जाता है कि आपके क्रोमोसोम, जीन्स, प्रोटीन्स क्या हैं और आपको क्या बीमारी हो सकती है आने वाले टाइम में। तो this is called genetic screening. और जेनेटिक स्क्रीनिंग जो है, जैसे बीसीसीआई है, बीसीसीआई तो बहुत पहले से ही कर रहा है, तो ये जेनेटिक स्क्रीनिंग का जो कॉन्सेप्ट है अभी लगातार बढ़ता चला जा रहा है। अब this is what is this genetic screening. Genetic screening क्या है, जिसमें हम प्रॉपर तरीके से पर्सनल ट्रेट जैसे कि फूड एलर्जी, आपको कोई खाने से एलर्जी, विटामिन या मिनरल नीड्स या कोई भी अदर फिजियोलॉजिकल फैक्टर कोई भी आपको चाहिए तो भाई आपका इसमें टेस्ट किया जाता है। इसमें हम जो है ऐसे पर्सन जो काफ़ी डिसऑर्डर और कैरिंग स्पेसिफिक इन्फेक्शन, यानी कि इनमें ऐसी कोई जीन्स होंगी जिनमें बीमारी बहुत ज़्यादा फैल सकती है, तो उन चीज़ों को आइडेंटिफाई किया जाता है। इसमें हम प्रॉपर तरीके से जेनेटिक मटीरियल का, जेनेटिक मटीरियल का, क्रोमोसोम का, जीन्स का और प्रोटीन्स का ये प्रॉपर तरीके से क्या करते हैं, टेस्टिंग करते हैं, जहां जिससे हमें पता लग जाता है कि हाँ ये पर्सन जो है कोई इन्वॉल्व है किसी रिस्क में या इसको कोई बीमारी हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें जेनेटिक मटेरियल, क्रोमोसोम, जीन्स और प्रोटीन सबको टेस्ट किया जाता है और ये जेनेटिक स्क्रीनिंग है। नेक्स्ट, फास्टैग बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखो फास्टैग में एक ही क्वेश्चन आ सकता है कि ये कौन सी टेक्नोलॉजी को यूज करते हैं, रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। बट अभी नए रूल्स लागू किए गए हैं आपके फास्टैग ने, तो थोड़ा सा मैं उसको कर देता हूं बीच में, चलो भाई आपको एक आइडिया हो जाएगा। देखिए फास्टैग जो है pan India India operable electronic toll collection system है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लगाया गया है। इसमें टेक्नोलॉजी यूज होती है रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नोलॉजी। अब इसमें इन्होंने क्या अपडेट्स किए हैं भाई, आपको केवाईसी अपडेट कराना पड़ेगा। अगर आपका जो फास्टैग है वो पाँच साल लगातार आप यूज़ कर चुके हैं तो भाई उसको ख़त्म करके नया बनवाना पड़ेगा। अगर आपको तीन साल कंप्लीट हो गए हैं तो तीन साल वाला बंदा उसको अपडेट करवा सकता है। और आपकी व्हीकल की इंफॉर्मेशन को आपको प्रॉपर तरीके से जो है लिंक करना पड़ेगा। एक गाड़ी एक व्हीकल एक ही बंदे का है, तो प्रॉपर तरीके से आपको जो है ये चासी नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर, ये सब चीज़ें जो हैं आपको अटैच करवानी पड़ेंगी, सो that ये सारी चीज़ें आपकी हो जाएं ठीक तरह से। और अगर आप कोई नई गाड़ी वगैरह खरीदते हैं तो आपको नब्बे दिनों के अंदर अंदर जो है ये सारी चीज़ें अपडेट करवा लेनी चाहिए। और इसके साथ साथ जो है डेटाबेस वेरिफिकेशन होगा कि जो फास्टैग आपका लगा है कि जो वाहन डेटाबेस है हमारा, जहां जब आपका जो आपका नेशनल व्हीकल रजिस्ट्री है इंडिया के अंतर्गत उससे मैच करता है, सब देखी जाती है।
फोटो अपलोड करवाई जाएगी, मोबाइल नंबर अटैच करवाया जाएगा, तो ये फास्ट रहेगा। तो मतलब मेन यहाँ पे, चलो ये तो आपको करंट अफेयर में वैसे हो गया, बट अदरवाइज आपको ये पता होना चाहिए R I F D technology के ऊपर ये बेस्ड है, radio frequency identification technology. Okay, चलिए जी नेक्स्ट हमारा जो करंट अफेयर है अगस्त में, ये दो पर्सन जो हैं हमारे एक्सियम 4 मिशन के अंतर्गत जो हैं, जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में जाने वाला है, ये सिलेक्ट किए गए हैं। ये दोनों इंडियन ग्रुप कैप्टन्स कौन हैं? शुभांशु शुक्ला एंड बालकृष्णन नैयर जी, इनको अपॉइंट किया गया है इस मिशन के लिए, एक्सियम 4 मिशन के लिए। ये एक्सियम 4 जो है ये चौथा प्राइवेट मिशन जा रहा है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के ऊपर, और ये किसका प्रोजेक्ट है? ये इसरो और नासा का प्रोजेक्ट देखने को मिल रहा है। और ये किसके द्वारा ऑपरेट किया जाएगा? एक्सियम स्पेस द्वारा और SpaceX crew dragon spacecraft को यूज करने वाले हैं। एक्सियम स्पेस जो है इसको ऑपरेट करेगा, लेकिन ये यूज क्या करेंगे? SpaceX new SpaceX crew Dragon spacecraft को यूज करेंगे। ये दो पर्सन एक्सियम 4 मिशन, ये कहां जा रहा है? International space station. तो this is important. अब हमें यहाँ पे एक चीज और पता होनी चाहिए कि what is this international space station. ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है एक मॉडुलर स्टेशन है जिसका लॉन्च किया गया था 1998 में, और जब पहला क्रू जो है इनका 2000 में पहुंचा था। इसका जो ऑब्जेक्टिव ये होता है कि astrology, astronomy, astrobiology, sorry not astrology, it's astrobiology, astronomy, meteorological, physics, इन सबके फिनोमिना को यहाँ पे हम प्रॉपर तरीके से स्टडी कर सके। और इसको भेजा भेजा कितनी हाइट के ऊपर जा रहा है? That is 400 kilometre, यानी कि ये कहाँ पे आ गया? लो अर्थ ऑर्बिट में देखने को हमें मिलेगा, लो अर्थ ऑर्बिट में। और इस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को कंट्रोल करने के लिए पांच एजेंसीज हैं, वो कौन कौन सी? नासा की, यूएसए की नासा, रशिया की रॉसकॉस्मोस, जापान की जाक्सा, यूरोप की ESA that is European space agency, और कनाडा की कैनेडियन स्पेस एजेंसी। यहाँ पे ध्यान रखना कैनेडियन है, चाइना आ, मतलब गलती से मत कर लेना क्योंकि वहां पे चाइना वर्ड आ जाता है, चाइना का अपना स्पेस स्टेशन नहीं है। और इन स्टेशन को कंट्रोल करने के लिए दो ही आपके जो हैं सेक्शन है। जैसे मान के चलो कि ये जो है आपका स्पेस स्टेशन है, इसमें एक साइड जो है रशिया कंट्रोल कर रहा है और एक जो है यूएसए एंड अदर नेशंस जो है कंट्रोल करते हैं। तो इसमें रशिया और यूएसए का खेल है मेनली। तो ये दो सेक्शन जो हैं आपके रशियन ऑर्बिटल सेगमेंट जिसको ऑपरेट किया जाता है रशिया द्वारा, और यूनाइटेड स्टेट वाला यूनाइटेड स्टेट्स और अदर नेशंस इसको कंट्रोल करते हैं। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज है, एक्सियम 4 में दो पर्सन that is जो है आपके uh, बालकृष्ण नैयर जी एंड शुभांशु शुक्ला जी, ठीक है। और ये जो भेजा जा रहा है कहाँ पे? स्पेस में। और fourth ISS international space station है, जो आईएसएस है वो 400 किलोमीटर अबव है, लो अर्थ ऑर्बिट में आ गया, ठीक है। और एस्ट्रोबायोलॉजी, एस्ट्रोनॉमी, मेट्रोलॉजिकल चीज़ों को स्टडी करने के लिए। पहली बार नाइनटीन नाइंटी एट में इसको लॉन्च किया गया था। पहला क्रू जो है दो हज़ार में पहुंचा था। पांच एजेंसीज हैं, नासा ना, नासा होगी, European space agency, Canadian space agency, Japan हो गया और आपका जो है रशिया वाला रॉसकॉस्मोस हो गया। और इसमें कंट्रोल करने वाले दो हैं, रशिया एंड यूएसए। तो दिस इज इंपॉर्टेंट. ओके, चलिए जी नेक्स्ट बात करते हैं। अब यहाँ पे फर्स्ट एनालॉग रिसर्च स्टेशन की बात करी गई है। ये फर्स्ट एनालॉग रिसर्च स्टेशन का मतलब क्या है कि कहने का मतलब ये है जो वहां पे कंडीशन होगी वो यहाँ पे कंडीशन तैयार करके यहाँ का डेटा लेके उसकी चीजें हम पता कर सकते हैं। What is this, यहाँ का वहां का क्या है ये देखिए, फर्स्ट एनालॉग रिसर्च स्टेशन बनाने की बात करी गई है आपकी लद्दाख के अंतर्गत कि ऐसी कंडीशन जो लद्दाख में है वही सेम कंडीशन मून और मार्स के ऊपर भी है। तो हमें जो रिसर्च स्टेशन मून और मार्स पे की बात चल रही है तो उस जैसा स्टेशन जो है आप यहीं पे बना दो, that is in the Ladakh में, कि सारी मून जैसी कंडीशन, मार्स जैसी कंडीशन लद्दाख में देखने को हमें मिलती हैं। ये एनालॉग स्पेस स्टेशन जो होता है ये बिल्कुल वैसा ही स्टेशन होता है, वैसा ही स्टेशन होता है जैसे दूसरी जगह के ऊपर होगा जहां प्लेनेटरी बॉडीज के ऊपर होगा। और इसमें हम प्रॉपर तरीके से जो एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल, एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल का मतलब क्या है कि जो धरती के पर जाके जो चीजें होंगी उनको स्टडी करने में हमें हेल्प करेगा और वो सारी चीजें मिमिक करेगा जो वहां पे हैं, that is Mars और मून के ऊपर जो चीजें हैं वो सेम चीजें हम यहाँ पे पता कर सकते हैं धरती पे रह के। और वो करे कौन करेगा, रिसर्च एनालॉग स्टेशन। और ये जो स्टेशन है हम कहां पे बना रहे हैं, that is Ladakh में। अब बात ये है लद्दाख को क्यों चूज किया गया है। लद्दाख में बिल्कुल सेम कंडीशन है, ड्राई कंडीशन है, कोल्ड कंडीशन है, डेजर्ट कंडीशन है, हिली टेरेन्स है, रॉकी ग्राउंड है, बर्फ है और ग्लेशियर है, मतलब सब कुछ ही देखने को हमें मिलता है ये, इसीलिए लद्दाख को ये आपका चूज किया गया है एनालॉग रिसर्च स्टेशन के लिए। नेक्स्ट की बात करते हैं वैम्पायर स्टार। ये वैम्पायर स्टार अभी देखने को हमें मिला है, ठीक है। वैम्पायर स्टार को ब्लू स्ट्रैगलर स्टार्स के नाम से भी हम जानते हैं, ठीक है। अब बात यहां पे ये है कि इससे हमें पता क्या लगेगा, तो these are the vampire star और ये ब्लू स्ट्रैगलर स्टार्स इसे कहा जाता है। इसको हमने ढूंढा एस्ट्रोसैट, जो हमारी सैटेलाइट है एस्ट्रोसैट, जो कि पहली इंडियन स्पेस ऑब्जर्वेटरी है, पहली स्पेस इंडियन ऑब्जर्वेटरी एस्ट्रोसैट, उससे हमने ये पता किया है। और उसका क्या चीज यूज करके, that is the ultraviolet imaging telescope use करके, अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप यूज किया एस्ट्रोसैट का। और उससे हमें फाइंड आउट क्या हुआ, उससे फाइंड आउट ये हुआ कि ये जो स्टार्स हैं, स्टार्स का एटमॉस्फेयर है वो कौन-कौन से मिनरल्स के अंतर्गत रिच होता है, बेरियम और इट्रियम एंड लेंथनम। तो ये इंपॉर्टेंट हो गया यार आपके लिए। वैम्पायर स्टार्स को ब्लू स्ट्रैगलर स्टार्स कहते हैं और इसमें हम यूज क्या कर रहे हैं, एस्ट्रोसैट की टेक्नोलॉजी, जो इंडिया का पहला स्पेस ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट है। और इसमें हम यूज करेंगे अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप, और जिससे हम पता क्या कर रहे हैं कि जो इस स्टार्स का जो एटमॉस्फेयर है, बेरियम, इट्रियम, यत्रियम, इत्रियम जो भी है, ये अ है ये अत्रियम एंड लेंथनम के अंतर्गत ये रिच देखने को हमें मिलता है। वेम्पायर स्टार इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जी। नाइजीरिया में स्टडी करी गई, जो वहां के बच्चे हो रहे हैं, वहां के जो बच्चे हो रहे हैं उनके अंतर्गत ये कॉलिस्टिन, कहां पे क्या, ये कॉलिस्टिन रेजिस्टेंट बैक्टीरिया मिल रहा है न्यू बॉर्न बेबीज के अंतर्गत। अब ये क्या है colistin, what is this colistin? ये एक एक्चुअली एंटीबायोटिक है। अब देखो एंटीबायोटिक जो आ, ये एंटीबायोटिक देखने को हमें मिलती है। अब ये क्या होता है कि जब आपकी बॉडी में सीवियर इंफेक्शन आ जाए ना, ये लास्ट रिजॉर्ट है भाई, इसको दे दो अब, ठीक है। तो लेकिन जो बच्चे जन्म ले रहे हैं उनमें कैसे देखने को हमें मिल रहा है कॉलिस्टिन? उनमें इसलिए देखने को मिल रहा है कि ये कॉलिस्टिन हम यूज कर रहे हैं एग्रीकल्चर में। एग्रीकल्चर में हम बैक्टीरियाज वगैरह को खत्म करने के लिए यूज नहीं कर रहे, हम हम क्रॉप की जो जो कहते हैं कि ग्रोथ के लिए इस कॉलिस्टिन का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अब कॉलिस्टिन जब वो उसमें जाएगा, मतलब क्रॉप में जाएगा, वो क्रॉप जो है हम खाएंगे आटा बना के कुछ भी करके, तो वो एट the end हमारी बॉडी में क्या हो जाएगा, एंटीबायोटिक आ जाएगा। और ऑब्वियसली बात है, जब भी आप कोई एंटीबायोटिक लेते हैं तो कोई बैक्टीरिया जो कुछ भी है आपके उस एंटीबायोटिक के साथ लगता है, तो थोड़े टाइम में एक रेजिस्टेंस शो करने लग जाता है। जब अगर आप 500 mg का एंटीबायोटिक लेते हैं तो ये बैक्टीरिया जो है 500 के साथ लड़ता रहेगा, लड़ता रहेगा, लड़ता रहेगा। विद टाइम ये 500 वाला, ये 500 वाला एंटीबायोटिक खत्म, यानी कि आपकी जो ये बैक्टीरिया है इसके लिए रेजिस्ट हो जाएगा। फिर अब क्या करना होगा, अब करना होगा 650 वाला लेना पड़ेगा हमें, तब जाके ये बैक्टीरिया खत्म होगा, अदरवाइज नहीं खत्म होगा। इस चीज को हम क्या कहते हैं, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट रेजिस्टेंस कहते हैं। तो ये कॉलिस्टिन बैक्टीरिया जो है ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस बना रहा है बॉडी के अंतर्गत। तो ये सब चीजें देखने को मिली हैं हमें नाइजीरिया में। तो ये पूछा जा सकता है भाई आपको कॉलिस्टिन रेजिस्टेंट बैक्टीरिया का फंक्शन, ये एंटीबायोटिक है, लास्ट रिजॉर्ट वाली है, हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं भाई किसमें, खास करके एग्रीकल्चर में, लाइव लाइव स्टॉक फील्ड में। तो यहाँ पे हम इसको ग्रोथ के लिए यूज कर रहे हैं रेदर देन the treatment. तो भाई ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। ये आपका जो है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट का फिनोमिना है। तो नेक्स्ट के ऊपर चलते हैं जी। एक जो है सीएसआईआर ने सब जीरो बैटरी डेवलप करी है। अब इसमें क्या होगा, इसमें दो चीजों का इस्तेमाल किया गया है आपका ड्यूरेबल कैटलिस्ट का, बार बार यूज कर सकते हैं, और एक है आपका एंटी फ्रीजिंग इलेक्ट्रोलाइट। कहने का मतलब कि ये इलेक्ट्रोलाइट जो है ये बर्फ ही नहीं बनेगा, तो हम इस इलेक्ट्रोलाइट का इस्तेमाल करते रहेंगे और ड्यूरेबल कैटलिस्ट का बार बार इस्तेमाल करते रहेंगे, रिएक्शन करते रहेंगे और एनर्जी रिलीज होती चली जाएगी बार बार। और इन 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 चीज़ों का, सब जीरो बैटरी का इस्तेमाल जो है हम कैसे कर सकते हैं, कहाँ पे कर सकते हैं, डिफेंस में कर सकते हैं, जैसे हमारे लद्दाख वगैरह में सोल्जर्स हैं, हिमालयाज के ऊपर हमारे सोल्जर्स हैं, हमारी जो हिमालयन स्टेट्स है वहां पे सोल्जर्स हैं, इतनी बर्फ पड़ रही है, तो इन चीज़ों का इस्तेमाल किया जा सकता है। और इस ड्यूरेबल कैटलिस्ट के अंतर्गत हम क्या करते हैं, कोबाल्ट और आयरन के एलॉयज को नैनो पार्टिकल्स के साथ कंबाइन करते हैं, जिससे जो है उनकी परफॉर्मेंस और ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाए। एंटी फ्रीजिंग का इस्तेमाल किया जाता है कि वो अभी बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर में भी लिक्विड रहें और प्रॉपर तरीके से वो रिएक्शन करते चले जाएं। तो this is the sub zero battery जो CSIR ने डेवलप करी है। नेक्स्ट देखिए जी, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये है जी tribo electric nano generator technology. ये what is this tribo electric nano tribo electric nano generator technology क्या है? जैसे कि अगर हम कोई भी वॉक करते हैं, जैसे हम वॉक करें, हमारे जो पैर है, पैर का प्रेशर लगेगा नीचे, ये पैर लगा लो, पैर का प्रेशर लगेगा नीचे, तो ये चार्ज हो जाएंगे। इस चार्ज से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स रिलीज करवा के हम उसमें एनर्जी पैदा करेंगे। एनर्जी का मतलब क्या है, इलेक्ट्रिसिटी पैदा करेंगे। तो इसका मतलब ये जो tribo electric nano generator technology है, ये क्या करने वाली है, ये मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करवाएगी। और इसमें हम दो चीजें यूज करेंगे और GPS and RFID technology, GPS global positioning system and radio frequency identification technology का इस्तेमाल करेंगे। इससे होगा क्या कि जो भी पर्सन के जो ये ये वाला जो शू है या कुछ भी है, तो ये जो है फुटवियर जो है जिस पर्सन के पास पैसा पर, पर, उसने डाला होगा, तो हम उसकी एग्जैक्ट लोकेशन पता कर सकते हैं, सेफ्टी कंसर्न्स बढ़ाए जा सकते हैं, ऑपरेशनल एफिशिएंसीज बढ़ाई जा सकती हैं। सोल्जर्स के केस में यूज किया जा सकता है, बच्चों के केस में यूज किया जा सकता है, ठीक है। तो इससे जो है सेफ्टी कंसर्न्स ज्यादा बढ़ेंगे। तो दिस इज इंपॉर्टेंट वन. ये है जी आपका tribo electric nano generator technology, this is important. Okay, next point देखते हैं, नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। देखिए जी, अभी एक टेक्निक मिली है ये फॉरएवर फॉरएवर केमिकल्स को रेगुलेट करने के लिए। ये फॉरएवर केमिकल का मतलब क्या है कि ये एटमॉस्फेयर में होते हैं। ये एटमॉस्फेयर में क्यों होते हैं, जो क्योंकि ये केमिकल्स जो हैं हम डेली चीज़ों में यूज़ करते हैं, जैसे कि कैंडी रैपर्स हो गए, ठीक है, और ये आपके पेस्टिसाइड्स वगैरह हो गए। तो ये जो चीज़ें हैं जैसे बॉटल्स हो गई, ये आपके नेल पॉलिश हो गई, ठीक है, ये डेंटल फ्लॉस हो गया, ये घर में चीज़ें आप यूज़ कर रहे हो, ये आ, कपड़े ऐसे जो भाई आपके पसीना वगैरह सुखाते हैं, मतलब पसीना वगैरह के ना हो या इस तरीके के, ठीक है। तो जो नॉर्मल चीज़ों में हम घरों में चीज़ें यूज़ करते हैं ना, तो वो सब चीज़ों में क्या है, ये फॉरएवर केमिकल देखने को में मिलते हैं, जिन्हें हम और क्या कहते हैं, per and polyfluoro alkyl substance, per and poly per and polyfluoro alkyl substance के नाम से जाना जाता है। हम इसमें इस्तेमाल किस चीज का करते हैं, that is nuclear magnetic रेजोनेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी का, जो कि यूज करेगा मैग्नेटिक फील्ड और रेडियो वेव्स का इस्तेमाल करेगा। That means nuclear magnetic technology, nuclear magnetic resonance technology का इस्तेमाल किया जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड और रेडियो वेव्स का इस्तेमाल किया जाएगा, जिससे हम क्या करेंगे, इनके जो प्रॉपर तरीके से जो कोई भी मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है इन केमिकल्स का वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं इन, इन आपके फॉरएवर केमिकल से। और ये फॉरएवर केमिकल जो हैं ये आइडेंटिफाई करेंगे यूनिक फिंगरप्रिंट्स जो, क्योंकि देखो क्यों आइडेंटिफाई करेंगे, क्योंकि हर चीज जो है वो कार्बन की बनी हुई है। तो इसका मतलब क्या है कि ये कार्बन आइसोटोप्स के जो फिंगरप्रिंट्स हैं उनको जल्दी से सर्च कर लेंगे, इसीलिए इन्हें हम आइडेंटिफाई करते हैं built in barcode, built in barcode for molecules, जो कि ट्रेस करेगा, जो ट्रेस करेगा आपके पूरे के पूरे केमिकल्स को। ये केमिकल्स फॉरएवर केमिकल इसीलिए कहते हैं क्योंकि ये एक्सट्रीम कंडीशन में भी खत्म नहीं होंगे, ये परसिस्ट करे रहेंगे, ये नहीं टूटेंगे, ब्रेक डाउन नहीं होंगे। तो इसमें हमने क्या जाना, ये जो आपके फॉरएवर केमिकल हैं, ये फॉरएवर केमिकल को हम और क्या कहते हैं, that is per and polyfluoro alkyl substance के नाम से जाना जाता है। ये सब्सटेंस में हम क्या करते हैं, न्यूक्लियर मैग्नेटिक स्पेक्ट्रोस्कोपी का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें हम मैग्नेटिक फील्ड और रेडियो वेव्स का इस्तेमाल करके इनके मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर को पता कर सकते हैं। इनके मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर पता किए और उसमें हम डिटेक्ट कर सकते हैं कि इनके फिंगरप्रिंट्स जो कार्बन आइसोटोप्स के फिंगरप्रिंट्स को, और ये फॉरएवर रहेंगे क्यों, क्योंकि ये कभी भी डिसइंटीग्रेट नहीं हो सकते, टूट नहीं सकते। और इसके अंदर होता है built in barcode for molecules, यानी कि बिल्ट इन बारकोड का मतलब क्या हुआ, जैसे हम जैसे हम चीज़ें कोई भी वो करते हैं ना, खरीदते हैं तो वो बारकोड लगा होता है, तो ऐसे ही हर पार्टिकल में बारकोड है। इसमें हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं किस टेक्नोलॉजी के साथ, that is आपका न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी के साथ, radio waves and magnetic field का इस्तेमाल करके। ओके, चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। हाँ, अगला पॉइंट ये है, मास्टर क्लॉक सिस्टम रेलवे जो है वो लागू करने वाला है। अब this is what is this master clock system. देखो क्या होता है कि पहले क्या होता था, जैसे गाड़ी निकली, जैसे गाड़ी निकली वो सेक्शन ऑफिसर जो है वो स्टेशन मास्टर को बताता था कि ठीक है जी 8:45 पे गाड़ी निकल गई है, तो वो ऑटो मतलब मैनुअल लिख, लिख देता था कि 8:45, तो इसका मतलब मेरे स्टेशन से दूसरा स्टेशन दूर है एक घंटे, यानी कि 9:45 पे पहुंच जाएगी। लेकिन ये क्या है, ये ह्यूमन एरर हो सकता है, क्योंकि जैसे मैं कहूं कि भाई अब टाइम कितना हुआ है, तो आप ऑब्वियसली बात है हर बंदा कहेगा यार इतना टाइम हुआ है तो इतना टाइम हुआ है, तो that means हर जगह के ऊपर एक दो मिनट वेरी हो गया। लेकिन अगर हम रेलवे की बात करें, रेलवे में एक दो मिनट इधर उधर होना, तो that means एक दो मिनट क्या बहुत टाइम ही इधर उधर हो जाता है वैसे तो रेलवे में। अगर ये इतना उधर हो रहा है तो हमें दिक्कत आ सकती है। ये जो मास्टर क्लॉक सिस्टम जो है, हम प्रॉपर तरीके से जितने भी रेल एक्सीडेंट्स होते हैं उन चीज़ों को कंट्रोल किया जा सकता है। क्योंकि क्या होता है कि वो कह देते कि हाँ पास कर गई कि 8:45 पे, भाई वो तब वहाँ वहाँ पे पहुँच जाएगी, तब जाके दूसरा पास होगा। लेकिन सेम पटड़ी के ऊपर दो रेलवे आ रही होती हैं तो क्लैश जाने के क्रैश हो जाता है, डिफिकल्ट जो है प्रॉपर तरीके से ये क्या होगा, एक्सीडेंट्स होंगे। तो इसका मतलब क्या है कि ये इनिशिएटिव जो है इन चीज़ों को बचाएगा। और इसमें हम जो है सोर्स टाइम लेंगे, जो मास्टर क्लॉक सिस्टम है सोर्स टाइम कैसे लेंगे, जीपीएस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, या फिर आप नेविक का इस्तेमाल करेंगे जो हमारी सैटेलाइट है, that means आपका नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी के साथ नेविक के साथ इंटीग्रेट करके रेलवे सिस्टम को प्रॉपर तरीके से ऑटोमेटिकली जो है इसको लगाएंगे। तो मतलब वो ऑटोमेटिकली जो है ये टाइम जो है अपने आप अपडेट होता चले जाएगा। मास्टर ये देखो आठ नौ दस, आठ नौ दस, आठ नौ दस, आठ नौ दस, तो ये सभी जगह के ऊपर टाइम ऑटोमेटिकली वहां पे आ चुका है। और इसके इस्तेमाल क्या किया, नेविक का और नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी का इस्तेमाल करके पूरा डेटा जो है सिंक्रोनाइज किया जाता है, जिसमें रेलवे के एक्सीडेंट्स जो हैं हम बचाए जा सकें। तो अब ये मैनुअल ना करके हम मास्टर क्लॉक सिस्टम में कन्वर्ट करने की बात कर रहे हैं, जिससे हमारी एफिशिएंसी और भी बढ़ जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट करते हैं जी, हम डिस्कस करते हैं। हाँ, नेक्स्ट है जी JUICE probe, Jupiter icy moons explorer probe. ये एक्चुअली क्या है, ये 2031 में जुपिटर में घुस जाएगा, that is juice probe. और ये जो मिशन है यूरोपियन स्पेस एजेंसी का मिशन है, और ये क्या करेगा, जितने भी उसके वो हैं that is satellites हैं जुपिटर के, जैसे कि गैनीमेड, कैलिस्टो, यूरोपा और आईओ, इन सब को स्टडी करेगा। और वहाँ पे कंडीशन क्या है, वहाँ पे वाटर बॉडीज हैं नहीं है, वहाँ पे हम रह सकते हैं नहीं रह सकते, उनकी हिस्ट्री क्या है, एवोल्यूशन कैसे हुआ, प्रॉपर तरीके से मैग्नेटिक फील्ड है नहीं है, और प्रॉपर तरीके से हम वहाँ पे रह सकते हैं नहीं रह सकते, क्या कंडीशंस हैं, सब चीज़ें हमें पता करवाएगा क्या, that is this is JUICE mission. JUICE mission ये 2031 में एंटर कर जाएगा जुपिटर में। जुपिटर हमारा जो है सबसे बड़ा प्लेनेट है हमारे सोलर सिस्टम का, यूरोपियन स्पेस एजेंसी द्वारा यूज किया जा रहा है। अब ये क्या करेगा, जैसे कि जैसे ये धरती में घुसेगा तो पहले ये मून की ग्रेविटी को फॉलो करेगा, यानी कि उसकी ग्रेविटी को रीडायरेक्ट करेगा, उसकी जो ग्रेविटी है उसको यूज करके सीधा धरती में घुसेगा। जैसी धरती में घुसेगा, धरती में घुस के ये क्या करेगा कि वो थोड़ा सा स्लो डाउन होगा और फिर उसके बाद जो अर्थ ग्रेविटी को स्लो डाउन करेगा और धीरे धीरे जो है वो जुपिटर की तरफ जाएगा। मतलब तो इसने पहले मून को कंट्रोल में लेके आया, फिर धरती को कंट्रोल में लेके आया, फिर ये जाएगा जुपिटर में। तो ये आपका पूरा जूस मिशन है, उनकी ग्रेविटी को यूज करना है, पहले मून की, then अर्थ की, then फिर ये जुपिटर में घुसेगा two thousand twenty one, thirty one में, 2031 में। तो this was in the news, clear. Next, हाँ, पहला नेजल स्प्रे नेफी, इसका जो है इसको मतलब यूएसए के द्वारा जो है बोला गया है कि ये नीडल फ्री ऑल्टरनेटिव है जो आपके जो injections like EpiPen, like EpiPen <clears throat> actually क्या है, एक टर्म होती है एनाफ्लेक्सिस जो यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है। ये लाइफ थ्रेटनिंग भी होती है, सिवियर होती है, आप एलर्जिकल होते हैं। जैसे आप लेट सपोज कहीं से आप गुजरे, ठीक है, कई बार क्या होता है खाना जो हमारा जैसे आटा होता है उससे भी हमें इन्फेक्शन होती है, पेट की तो छोड़ो, जैसे ही कुछ बना तो बंदे को छींके लग जाएंगी। लेट सपोज कोई जैसे जो खेत होते हैं, फील्ड होते हैं, उनमें एक अलग से खुशबू आ रही होती है, तो उस खुशबू से भी आप लोग जो है एलर्जिकल हो सकते हैं। जैसे आ, कोई फूल होता है, फूल से खुशबू आ रही होती है, वो एलर्जिकल प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये एलर्जिकल प्रॉब्लम इतनी सिवियर भी हो सकती है, किसी की लाइफ भी ले सकती है। और ये होती है आपकी, इसको हम क्या कहते हैं, एनाफ्लेक्सिस के नाम से जाना जाता है। तो एनाफ्लेक्सिस ये एक severe life threatening allergical reaction है आपकी बॉडी में। इससे होता क्या है, जैसे ये केमिकल आपकी बॉडी में गया तो आपकी बॉडी जो इम्यून सिस्टम है वो रिएक्ट करेगा और पूरा का पूरा जो है फ्लड हो जाएगा भाई, केमिकल्स रिलीज होने लग जाएंगे आपकी बॉडी में, और आपकी बॉडी जो है वो शॉक कंडीशन में भी जा सकती है। जब शॉक कंडीशन में चली गई तो ऑब्वियसली बात है भाई लाइफ थ्रेटनिंग हो जाएगा। तो ये है जी आपका फर्स्ट नेजल स्प्रे नेफी, इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। ओके, ये एक न्यूज में था, that is Mars में पहली बार जो है लिक्विड वाटर ढूंढा है नासा के मार्स इनसाइट लैंडर ने, जो कि उनकी सीस्मिक वेव्स को देखता है मार्स की। मार्स को हम क्या कहते हैं, रेड प्लेनेट के नाम से हम जानते हैं, ठीक है। और फोबोस और डीमोस जो है इसकी आपकी सैटेलाइट हैं। तो ये नासा का जो मिशन था मार्स इनसाइट लैंडर, तो इसने ढूंढा है, वहाँ की शॉक वेव से पता लगा है कि हाँ, कि ये जो मार्स है, मार्स के अंदर जो है, मार्स के जो अंदर है वो पानी है, और ये जो वेव्स जो जैसे अर्थक्वेक होता है ना, तो मार्स में भी क्वेक यानी कि मार्स क्वेक होगा। तो यहाँ पे इन्होंने ढूंढा कि जो इनकी इग्नियस रॉक हैं, जो प्राइमरी चट्टाने हैं, तो उसके अंदर जो है ग्रेनाइट है और वो फिल है आपके लिक्विड वाटर से। तो इससे हम क्या पता कर सकते हैं, इससे हम ये पता कर सकते हैं जैसा धरती पे वाटर साइकिल होता है, climate evolution, green house gases का कोई चीज़, कॉन्सेप्ट, हैबिटेबल इन्वायरमेंट, ये सब चीज़ें हम जो है मार्स के ऊपर पता कर सकते हैं इस मार्स इनसाइट लैंडर से। ओके, चलिए जी, next, this is very important. ये एक जीन एडिटिंग टूल हमने मिला है। ये जीन एडिटिंग टूल आपने देखा होगा, कैस नाइन प्रोटीन, ये सुना था आपने? तो ऐसा ही अब जीन एडिटिंग टूल और निकाला गया है जिसका नाम है I S D R A two T N B. ये जो है ये बैक्टीरिया से निकाला गया है जिसका नाम है डिनोकोकस रेडियोडुरान्स, जिसका मतलब क्या है कि ये जो प्लांट का जीनोम है उसको हम एडिट कर सकते हैं। ये प्लांट जीनोम को एडिट कर देगा। ये प्लांट के अंदर दो कैटेगरीज होती हैं, मोनोकोट्स एंड डाइकोट्स। मोनोकोट मतलब क्या हो गया, जिसमें एक कॉटिलिडोन, जिसमें एक सीड है, और जैसे कि आपका जैसे राइस वगैरह हो गया। डाइकोट्स जैसे डाइकोट्स जिसमें दो कॉटिलिडॉन्स देखने को मिलते हैं, लेकिन इसका जो इफेक्ट है वो डाइकोट्स में कम होके मोनोकोट्स में ज़्यादा है, यानी कि इनकी एफिशिएंसी जो है वो मोनोकोट्स में ज़्यादा देखने को मिलती है। और ये जीन एडिटिंग करवाएंगे, यानी कि अगर कोई चीज़ प्रॉपर तरीके से जो है कोई नुकसानदायक है, पर्टिकुलर प्लांट के लिए नुकसानदायक है, तो उस जीन को चेंज करके उसको एडिट करके नहीं डाल देंगे। और इससे क्या होगा, एग्रीकल्चर में हमारी ग्रोथ, एग्रीकल्चर में प्रोडक्शन, प्रोडक्टिविटी जो है ज़्यादा बढ़ पाएगी। और इसमें सेम वही सेम चीज़ें यूज़ करी जाएंगी, एडिट करके ये ट्रांसक्रिप्शन एक्टिवेट किया जाएगा। ये ट्रांसक्रिप्शन समझ गए ना, वही जो डीएनए से आरएनए बनता है उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन। वही सेम चीज़ यहाँ पे आपका चीज़ें यूज़ करी जाएंगी। और इसमें हम जो है किसी प्लांट की हाइट है, कोई ग्रोथ है, कोई बैक्टीरिया है, कोई भी चीज़ अगर उसके लिए वो दिक्कत करती है, उस चीज़ों को कंट्रोल किया जा सकता है ऐसे। तो this is a protein, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन जो है यहाँ पे मिला है। This is the genome editing tool. Okay, next बात करते हैं। अब ये पॉइंट था, ये हैवीएस्ट एंटी मैटर पार्टिकल जिसका नाम है एंटी हाइपर हाइड्रोजन 4, ये मिला है आपको न्यूयॉर्क में। एंटी हाइपर हाइड्रोजन 4 ये न्यूयॉर्क में मिला है। This is anti particle या एंटी मैटर। देखो जी, मैटर और एंटी मैटर में डिफरेंस क्या है? जैसे डिफरेंस है आपका इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन में। इलेक्ट्रॉन जो होते हैं नेगेटिवली चार्ज होते हैं, पॉजिट्रॉन पॉजिटिव पार्टिकल होते हैं, दोनों का मास सब कुछ सेम होता है। तो बस इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, उसको उल्टा कर दो, वो पॉजिट्रॉन हो जाएगा। तो same this is anti matter. Anti anti matter क्या होता है? ये एंटी मैटर होते हैं मैटर का ऑपोजिट, जिसके अंतर्गत जो है सेम मास होता है, बट उसका इलेक्ट्रिकल चार्ज जो होगा वो डिफरेंस हो जाएगा। जैसे इन्होंने एग्जांपल इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन की ली है, जैसे मैंने आपको बताया है। तो यहाँ पे एंटी मैटर पूछा जा सकता है, एंटी पार्टिकल्स पूछा जा सकता है, मतलब डेफिनेशन में तुम्हें साइंस वाले क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है। ओके, चलिए जी, नेशनल स्पेस डे हम सेलिब्रेट करते हैं अगस्त 23 को, जब हमने इस दिन को ऑनर किया था, जब हमारा मिशन चंद्रयान 3 सक्सेसफुल हो गया था। और ये इंडिया जो है फोर्थ कंट्री है जो कि मून के ऊपर जिसने लैंड किया था, और पहली कंट्री है जिसने सदर्न हिस्से पे लैंड किया था। अब इसका जो 2024 का थीम है वो याद कर लो, touching the life while touching the moon, India's space saga. तो that means ये सोसाइटल इंपैक्ट के ऊपर बात कर रहा है, ये इंपैक्ट कर रहा है स्पेस अचीवमेंट के ऊपर, स्पेस की अचीवमेंट जो सोसाइटी के लिए क्या है, तो उसी के लिए ये थीम आपका बनाया गया है नेशनल स्पेस डे अगस्त 23 को। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं रूमी वन। ये रूमी वन जो है ये एक ऐसा हमने हाइब्रिड रॉकेट बनाया है जिसको हम रीयूज कर सकते हैं, बार बार यूज कर सकते हैं। इसमें एक हाइब्रिड मोटर होगी और एक आपका इलेक्ट्रिकल ट्रिगर्ड पैराशूट डिप्लॉयर होगा जिसका इस्तेमाल दोबारा दोबारा से किया जा सकता है। मोटर का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, पैराशूट डिप्लॉयर का भी बार बार इस्तेमाल किया जा सकता है। और ये हमें पता करवाने में हेल्प करेगा क्या चीजें जो एटमॉस्फेयर के अंदर कॉस्मिक रेडिएशन जो स्टार से निकलती हैं, यूवी रेडिएशन और एयर की क्वालिटी को फाइंड आउट करने में मदद करेगा। यानी कि एटमॉस्फेरिक कंडीशन को अगर हमने पता करना है, चाहे एयर की quality, UV radiation, cosmic radiation, चाहे हमारा क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ये सब चीजें फाइंड आउट करवाएगा क्या रूमी वन। ये डेवलप किया है स्पेस जोन इंडिया ने, पहला रीयूजेबल हाइब्रिड रॉकेट है। इसमें हम हाइब्रिड मोटर और इलेक्ट्रिकल ट्रिगर्ड पैराशूट डिप्लॉयर का इस्तेमाल कर रहे हैं और ये सिर्फ और सिर्फ एटमॉस्फेरिक कंडीशन को ही चेक करेगा। ये ह्यूमन स्पेस फ्लाइट और लोअर अर्थ ऑर्बिट, ये इन चीज़ों को कोई भी स्टडी करने वाला नहीं है, सिर्फ एटमॉस्फेरिक कंडीशन को स्टडी करेगा। ठीक है, नेक्स्ट टेनेजर वन सैटेलाइट ये लॉन्च करी गई है नासा के द्वारा, जो कि ट्रैक करेगा मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन। और इसमें रॉकेट जो है स्पेस स्पेस एक्स का फाल्कन नाइन रॉकेट है और इसमें सिर्फ और सिर्फ हम फाइंड आउट करेंगे एटमॉस्फेरिक कंडीशन में भी कौन सी चीजें, खास करके methane, carbon dioxide emission, that means green house effect, climate change, ये सब चीजें यहाँ पे आइडेंटिफाई करी जाएंगी और आपका ग्लोबल वार्मिंग के बारे में हम पढ़ सकते हैं यहाँ पे। तो this satellite, ये पता होना चाहिए सैटेलाइट क्या यूज करेगी। इस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, ये क्या करेगी, मैच ऑफ the following में करके ऐसे, ठीक है। जैसे ये टेनेजर वन सैटेलाइट है, ये पूछा जा सकता है। रूमी वन क्या करेगा, रूमी वन क्या करने वाला है भाई, ये सिर्फ करेगा एटमॉस्फेरिक कंडीशन को चेक करेगा मैच ऑफ the following में। तो ऐसे ही बनते हैं पेपर में क्वेश्चन, पढ़ना ध्यान से। ये पढ़ लिया था अगला हमने, हाँ। नेक्स्ट है जी लेप्टोस्पायरोसिस। लेप्टोस्पायरोसिस अभी रिसेंटली देखने को मिला भी था, पंजाब के सीएम को ये जो बीमारी है ये डिटेक्ट हुई है। ये एक जूनोटिक डिजीज है जो कि एक लेप्टोस्पायरे बैक्टीरिया के कारण होती है। ये अगर आपकी बॉडी के ऊपर कोई कट है तो ये जो है अगर रॉडेंट्स यानी कि चूहे, पर्टिकुलरली चूहे, ये ट्रांसमिट तो ह्यूमन टू ह्यूमन भी हो सकता है, ह्यूमन टू एनिमल्स भी हो सकता है, खास करके मेनली जो है रॉडेंट्स यानी कि चूहे, चूहों से मेनली ये आपका ये फैलती है, ठीक है। और ये उन जगहों पे होती है जहां पे सॉइल थोड़ी सी मतलब वो हो, that is contaminated हो, पानी भी हो वहां पे, और वो उन एरियाज में जहाँ पे बारिश बहुत ज़्यादा हो रही हो, जहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा हो, यानी कि ट्रॉपिकल एरियाज में यहाँ पे देखने को मिलती है। तो इसका मतलब ये बीमारी कहाँ पे होगी, जहाँ पे मानसून बहुत अच्छे से होगी, क्योंकि वहाँ पे ही पानी की प्रॉब्लम होगी, पानी जो है कॉन्टेमिनेट देखने को मिलेगा। और इसमें ह्यूमन टू ह्यूमन जो इंट्रैक्शन है, यानी कि बीमारी फैलना बहुत ज़्यादा रेयर है, but main problem is that is rats.
और ये आपका ना तो वायरल है ना फंगल है, कुछ भी नहीं है। यहाँ पे रैट्स जो हैं वो आपके क्या हैं, प्राइमरी सोर्स जो इस बीमारी को फैलाएंगे, बैक्टीरिया को फैलाएंगे। तो this is the leptospirosis, very important zoonotic disease, ये ध्यान रखना, जूनोटिक, जू, जू मतलब एनिमल, ठीक है। और ये देखो कैसे फैल रही है, देखो रॉडेंट्स जो है कैरियर है, ये पर्सन है, ठीक है। तो इसने वाटर बॉडी में गया, वाटर बॉडी के थ्रू जो है ये दूसरे एनिमल्स हैं उनको गया, फिर वाटर बॉडी में फिर कहीं आप वहां पे नहा लिए, या आपने वहां से नॉर्मल वैसे ही पानी पी लिया, तो भाई वो आपकी बॉडी में घुस गया, तो लेप्टोस्पायरोसिस हो जाएगा। ये बैक्टीरिया के कारण प्रॉब्लम हो सकती है। Okay, now again this is important. यहां पे कोविड नाइनटीन बूस्टर वैक्सीन बनाने की बात करी गई है, बट ठीक है वो ठीक है, वो तो चलता भी चला जा रहा है, लेकिन यहां पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, that is codon deoptimization technology. What is this codon deoptimization technology? देखो क्या होता है, आपका जेनेटिक मटेरियल है, आपका जीनोम है, जिसमें बहुत सारे, जैसे मैंने आपसे बात करी थी ना डीएनए में A T C G A T C G, इस तरीके से आपके ना वो लगे होते हैं। तो this is called genome, okay. तो अब इसमें जो कोडोन होता है ना, वो तीन का, तीन का, जो तीन का ग्रुप होता है उसे हम क्या कहते हैं, कोडोन कहते हैं। तो इन तीन कोडोन को डी ऑप्टिमाइज करेंगे। इसका मतलब क्या है, लेट सपोज किसी आपके जो है ये मतलब इस टेक्नोलॉजी में इस पूरे जेनेटिक मटेरियल जो जेनेटिक कोड है वायरसेस का, उसको हम क्या करेंगे, मॉडिफाई करेंगे। इसको मॉडिफाई किया जा सकता है। इनमें कुछ ऐसे कोडोन पेयर होंगे जो अंडर रिप्रेजेंट होंगे। अंडर रिप्रेजेंट मतलब वो रिप्रेजेंट नहीं कर रहे कि ये बीमारी कॉज कर रहे हैं। और हम इसमें क्या करेंगे, इन कोडोन्स को without changing the codon usage और the amino acid sequence, that means हम इसमें ना तो इनको यूज करेंगे ना हम इन इन सीक्वेंस को जो है मॉडिफाई करेंगे। हम करने क्या वाले हैं, हम जेनेटिक मटेरियल के अंदर जेनेटिक कोड जो वायरसेस का है उसको मॉडिफाई करेंगे और जो अंडर रिप्रेजेंटेड कोडोन पेयर हैं उनकी फ्रीक्वेंसी को बढ़ाएंगे। नहीं समझ आया, रिपीट करते हैं, मेरे को लग गया पता तुम्हें समझ नहीं आया, दोबारा रिप्रेजेंट कर, दोबारा पढ़ाता हूं इसको। देखो जी, देखो मान के चलो जैसे हमने डिस्कस किया था, ये वायरस, ये बैक्टीरिया आपका वो क्या है, मान के चलना है, ये ऐसा नहीं होता वैसे, ठीक है। ये आपका डीएनए है, ये A T C G A T C G ऐसे लगा होता है ना, जैसे मैंने अभी आपको बताया था। तो these are the basis, तो ये पूरे मटेरियल में ऐसे हैं। तो जब क्या करते हैं, पूरे डीएनए को देखा जाए बॉडी के अंदर का, पूरे डीएनए को देखा जाए तो वो होता है आपका जीनोम, उसे क्या कहते हैं, जीनोम, ओके। तो इस जीनोम में हम क्या करते हैं, इसको फाइंड आउट करते हैं। तो जब इसको निकाला जाता है लेबोरेटरी में, तो भाई इसमें क्या होगा, ऐसे जुड़े होते हैं, ये ये ऐसे जुड़े होते हैं। तो these are the pairs, दो ऐसे प्रॉपर तरीके से चल रहे होंगे। तो क्या होता है, ये तीन का जो ग्रुप है ना, तीन तीन के ग्रुप को क्या कहते हैं, कोडोन, ओके। ये तीन के ग्रुप को क्या कहते हैं, कोडोन।
अब जो डी ऑप्टिमाइजेशन टेक्नोलॉजी जो है इस चीज को क्या करने वाली है कि कुछ वायरसेस के अंतर्गत ये जो आपके कोडोन होंगे ये ऐसे कोडोन भी होंगे जो रिप्रेजेंट नहीं कर रहे। कहने का मतलब क्या है कि हम उसके इन कोडोन्स को चेंज नहीं करेंगे, हम चेंज क्या करेंगे, जो वायरसेस का है उसके जो जेनेटिक मटेरियल है उसको मॉडिफाई कर देंगे प्रॉपर तरीके से, लेकिन हम क्या करेंगे जेनेटिक कोड को, सॉरी जेनेटिक कोड को मॉडिफाई कर देंगे, लेकिन हम उनके जो कोडोन यूजेस है या अमीनो एसिड सीक्वेंस है उसको चेंज नहीं करेंगे। और हम क्या करेंगे, जो अंडर रिप्रेजेंटेड कोडोन पेयर है उनको क्या कर देंगे, मॉडिफाई कर देंगे। That means कि किसी में कोई कोडोन जो है ये बीमारी कॉज करता है, ये बीमारी कॉज करता है, ये बीमारी कॉज करता है, तो उस केस के अंदर हम क्या करेंगे, उस जो अंडर रिप्रेजेंटेड कोडोन है उसको क्या करेंगे, मॉडिफाई कर देंगे, लेकिन जो उसका सीक्वेंस है उसको चेंज नहीं करेंगे। इससे क्या होगा, जो वायरस होगा वो लेस विरुलेंट हो जाएगा। लेस विरुलेंट का मतलब क्या है, वो वैक्सीन की तरह इस्तेमाल किया जाएगा, क्योंकि जिसमें अंडर रिप्रेजेंटेड कोडोन जो है उसको ज्यादा रिप्रेजेंट करवा देंगे। कहने का मतलब यह है कि जिस बंदे के अंदर जो बीमारी जिस चीज के कारण होती है वो हो रही है, ठीक है, हम उसको बदल नहीं रहे, लेकिन जो दूसरे आपके वो हैं that is codon है, उनको हमने बाहर ले आए, तो जब वो बाहर ले आए तो जो बीमारी कॉज नहीं कर रहे थे उनका नंबर हमने ज्यादा कर दिया, मॉडिफाई कर दिया, तो इसका मतलब बीमारी ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये जो है डी ऑप्टिमाइजेशन टेक्नोलॉजी का काम है, ये हम कर रहे हैं कोविड नाइनटीन बूस्टर वैक्सीन के साथ। तो ये पेपर में पूछा जा सकता है, ये कोडोन वगैरह पेपर में पूछे जा सकते हैं, टेक्नोलॉजी भी पूछी जा सकती है। ओके, अब ये है जी सोलर पैराबॉयड पैराबोलॉइड टेक्नोलॉजी। इसमें हम क्या कर रहे हैं, इसमें पैरा जो है आपके that is क्या कहते हैं, कौन सा था, हाँ पैराबोलिक मिरर, पैराबोलिक मिरर का इस्तेमाल किया जा रहा है। इसमें सनलाइट आएगी इस तरीके से और ये बहुत ज़्यादा हीट रिच हो जाएगा, थाउजेंड टाइम रिच हो जाएगा, जिसमें हम यूटिलाइज करेंगे इसको इलेक्ट्रिकल जनरेशन के लिए। तो this is technology that's it, ठीक है। इसमें हम सोलर पावर का, सोलर पावर ये इसमें पैराबोलिक मिरर्स का इस्तेमाल किया जाएगा, बस ये आपको पता होना चाहिए 300 डिग्री सेंटीग्रेड तक। नेक्स्ट है जी Chandipur virus, this is very important. Chandipur virus जो है सबसे पहले महाराष्ट्र में देखने को मिला था, लेकिन अब उसके कुछ केसेस गुजरात में, राजस्थान में देखने को हमें मिले और इसकी कोई भी वैक्सीन देखने को हमें नहीं मिलती। इसमें जो ये वायरस है ना, जो हमारा ब्रेन है, ब्रेन का सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, यहाँ पे वो पहुंच जाता है। जैसे ही पहुंचेगा ब्रेन के जो आउटर, ब्रेन का जो आउटर लेयर है जिसे हम सिफेलिक कहते हैं, तो उसको इन्फ्लेम कर देता है, जिसे हम कहते हैं इंसेफेलाइटिस कह देते हैं। यानी कि जो ब्रेन है, ब्रेन के जो टिश्यूज हैं उनको क्या कर देगा, उनकी सूजन कर देता है। और ये किसके कारण होता है, सैंड फ्लाइज के कारण भी होता है। ये कुछ जो जैसे डेंगू का मच्छर होता है, that is एडिस इजिप्टे, तो उसके कारण भी ये आपका चांदीपुर वायरस फैलता है। अब देखिए जी क्या है चीज, चांदीपुर वायरस जो है इसे हम एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम के नाम से जानते हैं, इंपॉर्टेंट है जी। ये रैप्डोविरिडे फैमिली से बिलोंग करता है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, सारा कुछ इंपॉर्टेंट है। ये सैंड फ्लाई से फैलता है, एडिस इजिप्टी से फैलता है, और जैसे ये virus central nervous system brain में पहुंच जाता है इंसेफ्लाइटिस कर देता है, यानी कि उनकी इन्फ्लामेशन कर देता है। और ये बच्चों में, खास करके बच्चों में देखने को मिलता है जो पंद्रह साल से कम है, लेकिन दैट मीन्स ये मैच्योर लोगों में, जब बूढ़े लो, लोगों में नहीं देखने को मिलता, पंद्रह साल से कम बच्चों में ही देखने को मिलता है। This is super important point. पंद्रह साल से बच्चों में, कम बच्चों में ही देखने को मिलता है। 1965 में पहला केस देखने को मिला था महाराष्ट्र में, लेकिन अभी जो है गुजरात और कुछ केसेस जो है राजस्थान में देखने को मिले, एंड अभी तक इसकी कोई भी वैक्सीन देखने को नहीं मिली चांदीपुर वायरस की। तो this is very very important, okay, Chandipur virus. अब हम कुछ पॉइंट डिस्कस करेंगे जी, कुछ स्टैटिक पॉइंट्स, कुछ ऐसे पॉइंट्स डिस्कस करेंगे जो न्यूज में थे, कुछ ऐसे पॉइंट डिस्कस करेंगे जो न्यूज़ में थे। वो न्यूज़ का मतलब ये है कि कुछ वर्ड था तो मैंने वहां से क्वेश्चन बना लिया कि हाँ ऐसा पूछा जा सकता है। अब ये क्या है पॉइंट्स, देखिए जी। White rabbit, what is this पूछा जा सकता है, what is this? This is a technology. ये टेक्नोलॉजी जो है European Organisation for Nuclear Research यानी कि सर्न द्वारा बनाया गया है, जिसमें हम प्रॉपर तरीके से large hadron collider accelerator chain provide की जाएगी। कहने का मतलब ये है कि ये प्रोवाइड करेंगे इतनी जो है large hadron collider accelerator chain, जिसमें जो है प्रॉपर तरीके से जो डेटा ट्रांसमिशन है within seconds, mini seconds, pico second, एकदम से डेटा ट्रांसफर। तो ये ध्यान रखना, ये टेक्नोलॉजी क्या प्रोवाइड करेगी, लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर एक्सेलरेटर। और ये कहां पे यूज करी जाएगी, खास करके आपके telecommunication, quantum computing, space industry, small grid, financial market में यूज करी जाएगी। हमारा ये पहला पॉइंट है, ये फर्स्ट फैक्ट है, ये फैक्ट के नंबर नंबर लिखे हुए हैं। Number two, I R N S S, that is Indian regional navigation satellite system. यहां पे ऑपरेशनल नेम है इसका नेविक। नेविक का मतलब नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। ये एक ऑटोनॉमस रीजनल सैटेलाइट है जो कि time based, real time based positioning और टाइमिंग सर्विस प्रोवाइड कर रही है। तो ये है जी आपका पॉइंट। तो इसका मतलब ये सर्विस पूछी जा सकती है। एक टेक्नोलॉजी है F R T, that is called facial recognition technology. ये बायोमेट्रिक सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करेगी और ये यूज की जाती है सिक्योरिटी और सर्विलेंस के लिए। एक है अटा। अटा मतलब एटम ट्रैप ट्रेस एनालिसिस। इसमें हम रेडियोमेट्रिक डेटिंग का इस्तेमाल करते हैं और हम किसी भी रॉक मिनरल की age out age find out करनी है तो हम कर सकते हैं atom trap atom trap trace analysis से, जिसमें हम उस मटेरियल के अंदर जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट प्रेजेंट होगा उससे की अमाउंट से हम उसकी एज फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट है जी आपका हाँ, एक है जी टेक्नोलॉजिकल डोपिंग। डोपिंग समझते हो कि हाँ भाई कोई अगर आपने परफॉर्मेंस इन्हांस करनी है, इंजेक्शन वगैरह लगा लेते हैं, तो भाई enhancing that is called doping. तो टेक्नोलॉजी डोपिंग एक वर्ड यूज किया गया है, आजकल बहुत यूज होता है, आजकल हम सब टेक्नोलॉजी से घिरे पड़े हैं, तो ये जो हम पढ़ रहे हैं ये भी टेक्नोलॉजी डो, डोपिंग है। अदरवाइज पहले हम क्या करते थे भाई, नॉर्मल स्कूलों में जाते थे, ट्यूशन पढ़ते थे, कोचिंग जाते थे, लेकिन अब टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ चुकी है कि आप घर पे बैठ के पढ़ रहे हैं मेरे साथ। तो मैं यहाँ पे अपने घर पे पढ़ा रहा हूँ, पंजाब से पढ़ा रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे आप लोग जो हैं भाई देश के अलग अलग कॉर्नर्स में पढ़ रहे हैं। तो this is called technology doping. तो इससे होगा क्या, इससे जो है परफॉर्मेंस बढ़ेगी, नेचुरल कैपेबिलिटी के बियॉन्ड जो है आप क्या कर सकते हैं, रीच बढ़ा सकते हैं। लेकिन टेक्नोलॉजी डोपिंग का मतलब क्या है कि जैसे एथलीट्स वगैरह हैं, जैसे ये शूज़ हैं, तो ये टेक्नोलॉजिकल डोपिंग है भाई, आपके पैर को सीधा रखेगा। यहाँ पे ये साइकिल जो है प्रॉपर तरीके से, जो आप जो आप वो घड़ी नहीं लगा लेते ऑटोमेटिक वाली कि हाँ भाई कितने स्टेप हो गए, क्या हो गया, तो ये this is called technology doping. तो इससे आप अपनी नेचुरल कैपेबिलिटी के अलावा जो है अनफेयर एडवांटेजेस यहाँ पे ले सकते हैं और परफॉर्मेंस बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पे जो है प्रॉपर तरीके से आपको डेटा वगैरह प्रोवाइड किया जाता है हर चीज़ का। तो ये ट्रेडिशनल इक्विपमेंट्स को हटा के अब आप टेक्नोलॉजी की तरफ चल पड़े हैं। This is called technological doping. Okay, next point, DNA profiling news में था। अब बहुत सारे सस्पेक्ट वगैरह ढूंढते रहते हैं, तो डीएनए प्रोफाइलिंग क्या होती है, प्रॉपर तरीके से ये डीएनए का प्रोफाइल तैयार किया जाता है। क्राइम सीन के ऊपर जो डीएनए मिला, कोई हेयर मिला, कोई आ, कोई ब्लड मिला, कुछ भी मिला, तो इससे उसका सैंपल तैयार किया। तो ए ये था विक्टिम, ये जो जिसके साथ कुछ गलत हुआ, तो सस्पेक्ट नंबर वन का ये है, सस्पेक्ट नंबर टू का ये है। तो कहने का मतलब ये हो गया कि भाई अब इससे मैं फाइट फाइंड फाइंड आउट कैसे होगा, वो फाइंड आउट होगा कि सस्पेक्ट ये है वो है। तो इसमें हम मतलब पता कर सकते हैं कि कौन पर्सन गिल्ट है, कौन पर्सन गिल्ट नहीं है। तो ये डीएनए प्रोफाइलिंग करी जाती है जिसमें पूरा डीएनए का स्ट्रक्चर एनालाइज किया जाता है और हम इसमें जो है point one percent of the human DNA उसकी स्पेसिफिक लोकेशंस के ऊपर जाके जो है इंडिविजुअल्स को देख कर सकते हैं, not the entire DNA. पूरे डीएनए की, पूरे जीनोम की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें पूरे जीनोम के अंदर पॉइंट वन परसेंट डीएनए चाहिए और उससे हम प्रोफाइलिंग कर लेंगे। लेकिन ये केस जो है डीएनए प्रोफाइलिंग जो है अब लगातार बढ़ती चली जा रही है। लेकिन इसमें एक दिक्कत क्या है कि जब हम एक जगह से दूसरी जगह पर डीएनए पूरा लेके जाएंगे तो उसकी सैम्पलिंग लेके जाएंगे तो उसमें कंटेमिनेशन हो सकती है जिससे वो डेटा बदला जा सकता है। तो ये है डीएनए प्रोफाइलिंग, तो जिसमें हम डीएनए वगैरह के चीज़ों को एनालाइज करते हैं। अभी एक रिसेंट स्टडी आई थी जिसमें बोला गया था कि जो ये माइक्रोवेव्स हैं, ठीक है, ये जो माइक्रोवेव्स हैं इसमें बैक्टीरियाज वगैरह खत्म हो जाते हैं माइक्रोवेव से। लेकिन अभी देखने को मिला कि भाई बहुत सारे बैक्टीरियाज जैसे कि बैसिलस, माइक्रोकोकस एंड स्टेफाइलोकोकस, ये माइक्रोवेव्स के अंदर भी जिंदा रहते हैं, ये ढूंढा गया है। ओके, अब एक वैक्सीन अलग पॉइंट है, अलग एक ओरल कोलरा वैक्सीन डेवलप करी गई है, और कौन सी, B B V one thirty one. अब आपको यहाँ पे वैक्सीन तो पूछने के चांसेस कम होते हैं, लेकिन हाँ ये पूछा जा सकता है कि कॉलरा क्या है। तो कॉलरा एक वाटर बॉर्न डिजीज है, पानी से फैलती है, खास करके वाटर कंटामिनेशन से, और ये फैलती है विब्रियो कॉलरा से। ओके, तो ये ध्यान रखना, ये इसका बैक्टीरिया है। सो गाइज ये थे हमारे Current Affairs, आपके अगस्त महीने के पूरे Current Affairs हमारे Science and Tech के। अगर आप ऐसे ही Current Affairs कोई और भी चाहते हैं वो भी बता दो, और अगर आप शुद्ध हिंदी में चाहते हैं वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताना वीडियो के खत्म होने के बाद, ठीक है, तभी वो मैं पढ़ता होता हूँ। और आप कुछ भी चाहते हैं यार, कुछ भी क्लास चाहते हैं ना, तो आप बता दो। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ, हर तरीके से कोशिश कर रहा हूँ जी, जो आने वाले दो तीन महीने हैं जिनके भी एग्जाम है भाई, उनमें फ़ायदा हो जाए सब लोगों को। I hope आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। क्लास अच्छी लगी है लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और हमारी जो वीडियो है अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहा करो। और बाकी अपडेट्स आपको मिलेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप में से बच्चे जो स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो मैं बता दूं हमारे स्टेट पीसीएस बैचेस स्टार्ट हो गया है। हमारा बैच जो स्टार्ट होने वाला है, एडमिशन ओपन है, पाँच तारीख को स्टार्ट होने वाला है सुबह आठ बजे से। अगर आप इन बैचेस के अंदर VIPLIVE कूपन कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। ये हमारे बैचेस हैं सारे, और इन बैचेस के अंदर जो है आपको थाउजेंड आवर लाइव कंटेंट, हर क्लास की रिकॉर्डिंग, इंग्लिश हिंदी में नोट्स, पीडीएफ्स, पीपीटीज सब कुछ आपको मिलेगा। वन टू वन मेंटोरशिप मिलेगी, प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज, प्रीलिम्स के लिए प्रॉपर तरीके से हैंड रिटन नोट्स भी मिलेंगे दोनों भाषाओं में। Main answer writing program day one से ही आपको स्टार्ट करवाएंगे। हर चीज़ यहाँ पे आपको करवाई जाती है, तो ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जिससे आपकी प्रिपरेशन अच्छी ना हो। तो अगर आप इन बैचेस में एडमिशन लेना चाहते हैं तो VIPLIVE कोड का इस्तेमाल करें, अपना डिस्काउंट लें, अपनी प्रिपरेशन आगे बढ़ाएं। और ये सभी कोर्सेज के जो लिंक हैं वो डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में है, नहीं तो आप studyiq ऐप और वेबसाइट पे जाके ये कोर्सेज ले सकते हैं। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care, bye bye, जय हिंद, thank you so much.